आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ एगाइस तो आज का मारा question है The given diagram illustrates the human digestive system Which part of human digestive system helps in the absorption of water from undigested food यानि कि जो ये diagram है human digestive system का हमें बताना है कि कौन सा पार्ट है ऐसा जो कि undigested food से पानी एब्सोब करता है यानि कि which part of elementary canal absorbs water from the undigested food and passes the rest of it to the energy ताकि वो बोडी से बहार आ सके ताकि हमारी बोडी में कुछ फाल्तू का material जो undigested food है वो ना रहे है ठीक है और जब हमने undigested food में से जो पानी ले लिया पानी के साथ सब बहुत सारी चीज़ा आते जैसे salts, drugs तो अब हमें पताना है कौन सा पार्ट करता है तो जो हमारी बोडी के अंदर जो undigested food होता है उसे small intestine, large intestine को पास कर देती है क्योंकि उपर से नीचे तक mouth से लेके small intestine तक digestion होता है mouth में saliva, peat में gastrin juice और small intestine में intestinal juice help करते है digestion के अंदर तो जो इकलोथा part digestion नहीं होता वो हती है large intestine तो large intestine क्या करती है large intestine क्या करती है जो ये small intestine food को digest कर लेती है और उसको absorb कर लेती है तो जो फेका हुआ है जो उसको past own undigested food होता है उसको लेती है और उसमें से पानी उसमें पानी निकाल लेती है और इसका काम क्या है इसका काम है कि उस undigested food को आगे पासओर करना था कि वो आगे बाहर जा सके, बोडी से excrete out हो सके, तो ये क्या करती है, उसमें से पानी निकाल देती है कुछ सॉल्ट्स और ड्रक्स भी निकाल देती है, उसके बाद सारे मैटेरियल को कॉम्पैक्ट करके एनस की तरफ पहुचा देती है, तो हमें question पे पूचा गया है, which part of human digestive system helps in the absorption of water from undigested food, तो हमारे इसका answer है, वो है large intestine और ये label करा गया है fourth से, तो हमारा answer हो जाएगा fourth option thank you so much guys 4444